अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं माही व्लॉग्स। आज हम cushion cover बनाएंगे जो बहुत आसानी से और बहुत प्यारा बनता है। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम एक कपड़े से पट्टियाँ काट लेंगे जो मैंने पहले से ही कट करके रखी हैं, जिनकी चौड़ाई मैंने ढाई ढाई इंच ली है। आप अपनी मर्ज़ी का कोई भी कलर ले सकते हैं, मैं ब्लैक और वाइट में बना रही हूँ। अब हम इन पट्टियों को एक दूसरे के साथ रखते हुए सिलाई कर देंगे। पहले वाइट ब्लैक या फिर ब्लैक वाइट, आपकी अपनी मर्ज़ी। ये सारी पट्टियाँ हम ऐसे ही जोड़ देंगे, इनको सिलाई कर देंगे। सारी पट्टियों को एक दूसरे के ऊपर रखते हुए हम सिलाई करेंगे। सिलाई करने के बाद ये कुछ ऐसे नज़र आएंगी। अब हम इस तरह से अच्छी तरह से इनको बिठा देंगे ताकि अच्छी फिनिशिंग आए। सारे कपड़े को हम ऐसे इस्त्री करके, अब मैं इसकी चौड़ाई चौदह इंच ले रही हूँ और लंबाई और चौड़ाई दोनों हम चौदह चौदह इंच लेंगे। यहाँ से भी चौदह इंच रखते हुए अच्छे से मार्क करके हमने इसको कट कर देना है। अब यहाँ से हम इसकी कटिंग कर देंगे। अब हम ये कटा हुआ पीस दूसरे पीस के ऊपर जो बचा हुआ था उसके ऊपर रख के अच्छे से इसको बराबर करते हुए दूसरा पीस भी इसके हिसाब से कट कर देंगे। ये भी हमने कटिंग कर दिया। अब हम मार्किंग करते हुए एक कोने से दूसरे कोने तक हम इसकी कटिंग कर देंगे। जैसे हमने एक पीस की कटिंग की वैसे ही हम दूसरा पीस भी रखते हुए उसको भी दरमियान में से काट देंगे। अच्छे से बराबर रखते हुए दोनों की कटिंग कर देंगे। अब हमने करना ये है कि इनकी पट्टियाँ रखते हुए ये जो ब्लैक साइड है ये क्रॉस में आना चाहिए। ब्लैक को ब्लैक से मिलाते हुए हम इसकी पट्टियों को आपस में जोड़ देंगे। ऐसे क्रॉस में ब्लैक आए, ब्लैक को ब्लैक के साथ जोड़ते हुए हम ऐसे इसको स्टिच कर देंगे। ये अच्छे से बराबर करते हुए रखते हुए हम इसकी सिलाई लगा देंगे। पहले हम इन दो पीसीस को आपस में जोड़ देते हैं और फिर इन दो पीसीस को आपस में जोड़ देंगे।
इनके दरमियान में से जो कपड़ा है वहाँ से पकड़ते हुए हम इसकी सिलाई लगाएंगे ताकि अच्छी फिनिशिंग आए। दोनों को सिलाई करने के बाद ये कुछ इस तरह नज़र आएंगे। अब इनके दरमियान का हिस्सा पकड़ के, कुशन के मिड में से पकड़ के इसको स्टिच कर देंगे पूरा। अब मैंने स्टिच कर दिया है। स्टिच करने के बाद ये इस तरह नज़र आएगा। इस तरह से हम इसको अच्छे से बिठा देंगे ताकि फिनिशिंग अच्छी आए। अब हमने अपने हिसाब से, आपने जितना कुशन रखना है उस हिसाब से आप इसके ऊपर मार्किंग कर लें। मैं पंद्रह बाई पंद्रह का रखूँगी। आप अपनी मर्ज़ी के अकॉर्डिंग रख सकते हैं, आपको जितना रखना है। मेरे पास ये जो cushion cover ऑलरेडी है ये पंद्रह बाई पंद्रह का है। मैं इसको रखते हुए हाफ हाफ इंच सिलाई के लिए छोड़ के बाकी मैं इसको अच्छे से कटिंग कर दूँगी। अब मैंने इसको कटिंग कर दिया है और अलग से हम दो पीसेस लेंगे जो इसका बैक कवर बनेगा। मैंने ऑलरेडी इसको सिलाई कर दिया है। यहाँ से हमने मिड में से इसको सिलाई करना है और दूसरा पीस भी रखते हुए दूसरा पीस को पीस को भी मैंने अच्छे से सिलाई कर दिया था। अब ऐसे पिन अप करके मैं इसको सिलाई कर दूँगी। ये सिलाई करने के बाद हम अब हम इसको सीधा कर देंगे। ये हमारा cushion cover बन के रेडी हो गया। इसको अच्छे से कोनों से कपड़े को निकाल के बहुत जल्दी बन जाता है और बहुत प्यारा लगता है। ये हमारा cushion cover रेडी हो गया। अब हम इस तरह से इसको अच्छे से बिठा देंगे। ये यहाँ से होल है जहाँ से हम कुशन डालेंगे। ये अच्छे से इस्त्री हो गया। अब हम कुशन इसमें डाल के मैं आपको दिखाती हूँ कैसा लगता है।
कुशन डालने के बाद हमारा कवर कुछ इस तरह दिखाई दे रहा है, जो बहुत ही प्यारा लगता है। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और शेयर करना ना भूलें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मुझे अपनी दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।